अगर आप में है एक्स फैक्टर तो हो जाइए तैयार मशहूर होने के लिए। जल्द आ रहा है GNT show stopper.
Hello and welcome, आप देख रहे हैं Sports Tak और मैं हूँ धीरज। कहते हैं ना कि जब से वर्ल्ड कप का शेड्यूल जो है अनाउंस हुआ है, आप सभी को पता है मैं किसकी बात कर रहा हूँ, cricket world cup जो इंडिया में होने वाला है 5 अक्टूबर से लेके 19 नवंबर तक। जब से ये शेड्यूल अनाउंस हुआ है तब से हर कोई परेशान है कि Tickets कब आएगी, Tickets कब आएगी, Tickets कब आएगी। तो मैं आज आपको बताऊँगा इस वीडियो में पूरा कि Tickets कब आएगी, कैसे आएगी और आप कैसे खरीद सकते हो। तो सारी आपको सारे स्टेप्स एक एक करके बताऊँगा। पर सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ, चूँकि Jay Shah जो हमारे BCCI के secretary हैं, उन्होंने ये कहा है कि जैसा आप सभी को पता है कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का जो मैच है वो नवरात्रि के दिन पहले दिन पड़ रहा है, तो उसको लेके वेन्यू को लेके तो उन्होंने कहा कि वेन्यू तो नहीं बदला जाएगा, मतलब मुकाबला अहमदाबाद में ही होगा, डेट थोड़ी हो सकती है और, और भी कुछ मैच प्रभावित हो सकते हैं। तो ये जैसे ही शेड्यूल थोड़ा सही होता है, अपडेट होता है और जो एक लेटेस्ट शेड्यूल आता है, क्योंकि थोड़ा सा ये तकलीफ हो गई थी, जैसे इसमें बदलाव होता है उसके तुरंत बाद आप कह सकते हैं कि आपकी Tickets आ जाएगी। तो Tickets आ जाएगी मतलब अब से कुछ मिला के चलिए आप कुछ ही दिन बचे हैं जब Tickets आप खरीद सकते हैं, क्योंकि देश में और विदेश में दोनों तरफ से ही लोग जो है बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि कब Tickets आए और कब हम खरीदें। तो चलिए अब आपको एक गुड न्यूज तो मैंने बता दी कि बहुत जल्द BCCI Tickets जो आप कह सकते हैं, क्योंकि आईसीसी का इवेंट है वर्ल्ड कप, इसको लेके काम करिए, बहुत जल्द आ जाएगी। तो ये थी गुड न्यूज। अब इस गुड न्यूज में एक बैड न्यूज क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। दरअसल जैसे हम टी ट्वेंटी world cup जो ऑस्ट्रेलिया में हुआ था उसमें यह था कि जब आप टिकट खरीदते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ, जिस तरह आप मूवी के टिकट खरीदते हैं, आप मूवी के टिकट डायरेक्ट आप अपने जो भी है, जैसे फॉर एग्जांपल पेटीएम है, बुक माई शो है, जहाँ से खरीदते हैं आप वो बुक करते हैं और सीधे थिएटर जाते हैं, और सीधे थिएटर जाके जब आप उस टिकट को दिखाते हैं तो आपको एंट्री मिल जाती है। तो इस बार भी जो आप कह सकते हैं वर्ल्ड कप है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें यह था कि आप सीधा ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं, वहाँ पे जाते हैं, आपकी टिकट स्कैन होती है और आपको सीधा एंट्री मिलती है। पर इस बार भी आप कह सकते हैं कि इंडिया में जो ये ODI world cup हो रहा है इसमें e-tickets अवेलेबल नहीं होगी, और होंगी तो कैसे होगी मैं आपको बताता हूँ। दरअसल फिलहाल तो यह है कि e-tickets अवेलेबल नहीं होगी कि आपने डायरेक्ट टिकट बुक की अपने फोन से और सीधा आप मैच देखने चले गए, ये नहीं है। होगा तो ये होगा जैसा कि आमतौर पे इंडिया में होता है अभी तक, क्योंकि इस बार ऐसी कोई सुविधा नहीं है। Tickets इस तरह बुक होगी कि आपने टिकट बुक की और उसके बाद जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे बात करता हूँ अहमदाबाद, अहमदाबाद में अगर आप मैच, क्योंकि आप सभी को पता है 1 लाख से ज्यादा का क्राउड वहाँ आएगा, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच लेके चल रहा है। अगर आप अहमदाबाद का टिकट बुक करते हैं इंडिया पाकिस्तान का, तो आप वो टिकट बुक करेंगे। उसके पहले आपको जाकर physical टिकट आठ या सात या आठ सेंटर्स होंगे, उनसे कलेक्ट करनी पड़ेगी। जो आप टिकट बुक करेंगे उससे पहले आप जाएँगे सेंटर, वहाँ टिकट्स अपनी कलेक्ट करेंगे, तब आप जाके कहीं मैच देख सकेंगे। तो कुल मिला के कहानी यह है कि इंडिया में ई टिकट्स अभी आपको इस वर्ल्ड कप के लिए अवेलेबल नहीं होगी। और जो Jay Shah ने इसको लेके कहा है, जो BCCI के secretary हैं, उन्होंने कहा कि फिलहाल अभी इस पर नहीं है, आगे चलकर भविष्य में सबसे पहले हम इसको बायलैटरल्स में अनाउंस करेंगे कि इस तरह ई टिकट्स होंगी, उसके बाद जाके कोई मल्टी नेशन टूर्नामेंट्स होगा यानी कि वर्ल्ड कप होगा, वहाँ पे आप टिकट देख सकते हैं या ले सकते हैं, डायरेक्ट टिकट लेंगे जैसा मूवी में करते हैं आमतौर पे, मूवी में हम लेते हैं टिकट और सीधे जाके मूवी देखते हैं, तब जाके ई टिकट जो प्रॉपर ई टिकट होती है वैसे मिलेगी। तो फिलहाल इस वर्ल्ड कप गुड न्यूज ये है कि आने वाले कुछ दिनों में आपको टिकट्स मिल जाएगी और ये भी पता चल जाएगी कि टिकट्स कहां मिलने वाली है, बहुत जल्द ये भी क्लियर हो जाएगा। बट टिकट्स कैसे लेनी है ये आपको बता दिया है। टिकट्स आपको पहले बुक करनी है, उसके बाद सेंटर जाने पड़ेंगे आपको अहमदाबाद में। इस बार ये अच्छा है क्योंकि आईपीएल में कंप्लेन आई थी कि टिकट्स को लेकर बहुत लंबी लंबी लाइनें लग रही थी, तो Jay Shah साहब ने यह कहा है कि इस बार सात से आठ सेंटर्स होंगे जहाँ इतनी लंबी लाइंस, जद्दोजहद नहीं होगी, थोड़ा आसानी से आप टिकट्स ले सकते हैं। और सिर्फ अहमदाबाद नहीं, लखनऊ में जैसे इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का मुकाबला है, वहाँ पे भी अगर आप टिकट्स लेने जाते हैं तो आपको बहुत सारे सेंटर्स मिलेंगे ताकि जो फैंस हैं उनको तकलीफ ना हो। लेकिन एक बड़ी सी अजीब सी बात यह है कि आज भी इंडिया में e-tickets अवेलेबल नहीं है, जो थोड़ा अजीब सा लगता है सुन के, पर खैर वर्ल्ड कप आपको देखना है तो टिकट्स इस तरह ही लेनी पड़ेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बाकी खबरों के लिए भी Sports Tak को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करना ना भूलें।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।